श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव, जय महाकाली, जय माँ कामाख्या। अगर आपके ऊपर कोई ऊपरी हवा है या नज़र दोष है या आपके घर में काली शक्तियों का वास है, अगर ऐसी समस्या से आप भी गुजर रहे हैं तो ये एक छोटा सा उपाय है। अगर जैसे कि आपके ऊपर कोई काली शक्ति का वास है और आपके घर में भी आपको फील होता है कि जैसे आप बैठे हैं या खड़े हैं, आपके पीछे से कोई चीज़ निकल गई, जैसे कि परछाया सा निकल गया या आपको कुछ महसूस हुआ, अगर ऐसा भी फील होता है आपके घर में, या आप रात को सोते हैं आपको बहुत ज़्यादा भयानक सपने आते हैं या बहुत ज़्यादा आपको लगता है कि आपके सीने को किसी ने मतलब दबा दिया, गले को घोट दिया, या आपको बहुत ज़्यादा घुटन फील होती है और आप परेशान होते रहते हैं और आपकी शक्ति बिल्कुल भी काम नहीं करती। इस तरीके का अगर आपको कभी भी रात्रि के समय सोते वक्त अगर फील होता है, या जैसे आप कहीं जा रहे हैं आपको पता नहीं चला, आपने गंदे कपड़े को एकदम लांग दिया, या नींबू और ये मिर्च जैसे कि अक्सर घर पे या नज़र दोष के लिए दुकानों पे लगाया जाता है, वो फेंक देता है कोई, आप उसको पार कर गए, या होली दिवाली पर किसी ने कुछ किया है नींबू लौंग से, या बताशे रखे या कुछ भी रखा है, आटे का लोई रख दिया, सिंदूर लगा हुआ, ऐसी कोई भी चीज़ें अगर आपको दरवाजे पे या सड़क पर मिल जाता है तभी आपसे गलती से लांग जाते हैं या आप वहाँ से गुज़र जाते हैं, तब भी ऐसा होता है कि आपको नेगेटिव एनर्जी एकदम परेशान करने लग जाती है, कोई भी चीज़ आपके साथ लग के चली जाती है और आपको बिल्कुल भी पता नहीं चल पाता कि ऐसा हमारे साथ हुआ क्या। तभी आपको ऐसा उपाय करना, अगर आप भी इस समस्या से गुज़र रहे हैं तो आप ये उपाय ज़रूर कर सकते हैं। अगर जो भी दिक्कतें हैं और अगर कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत है तो स्क्रीन पे दिए हुए पे गुरु माँ को आप संपर्क कर सकते हैं, व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। आपकी हर एक समस्या का समाधान गुरु माँ जी के पास ज़रूर मिलेगा। तो आज का कुछ खास उपाय ऐसा ही है। अगर आपको नज़र दोष हो जाती है या किया कराया तंत्र मंत्र आपके घर पे किया है, आपके ऊपर किया है, या आपको काली शक्तियों का वास होता है घर पर, या आप पर आप पे कोई बुरी शक्ति का साया है, तभी आपने करना क्या है, किसी भी मंगलवार के दिन इस कार्य को आप कर सकते हैं। एक हरा नींबू ले आए, पीला नींबू इसमें काम नहीं करता, हरे रंग का नींबू होना चाहिए। हरे रंग का नींबू ले आए, संध्या काल पे करें या तो सुबह छः बजे के बीच में करें आप, सुबह प्रातः काल बिल्कुल सुबह सुबह करें, नहीं तो सबसे अच्छा टाइम है संध्या काल का। छः बजे के बाद जैसे सूर्य अस्त हो जाता है उसके बाद आप इस कार्य को करें। एक नींबू हरा ले आएँ, उसके बाद आप लौंग ले लें, जैसे नौ ले लें, ग्यारह ले लें, सात ले लें, पाँच ले लें, तीन ले लें या आप तेरह ले लें, ऐसे करके विषम संख्या में आपने ये लेनी है लौंग। और लौंग बिल्कुल भी टूटी फूटी ना हो और फूल वाली लौंग अच्छे से साबुत होनी चाहिए और नींबू भी बहुत अच्छा होना चाहिए, इसलिए इस कार्य के लिए देखकर आपने हरा नींबू लेना है। उसके बाद आप ले आए और ला के आपने अपने घर में क्या करना है कि लाल रंग का कुमकुम लेना है, उस नींबू के ऊपर लगा देना है। लगाने के बाद आपने, अगर आपको अपने घर में काली शक्ति का वास लगता है, नेगेटिव एनर्जी लगती है, किया किया कराया लगता है, तंत्र मंत्र किया है, तब आपने इस नींबू को अपने हाथ में लेके हर एक कोने में आपने पूरे घर में घुमा लेना है। घुमाने के बाद जो सात लौंग आपने ली है, उस लौंग को आपने उसमें लगा देनी है। लगाने के बाद इसे किसी भी चौराहे पर ले जाके छोड़ सकते हैं और उसके बाद वहाँ पे बिल्कुल भी पलट के नहीं देखना। अगर आप ऐसा कर देते हैं, आपके घर में जो भी काली शक्तियों का वास है, जो भी आपकी नेगेटिव एनर्जी घर में घूम रही है, वो एकदम दूर हो जाएगा। जो तंत्र मंत्र किया था वो एकदम कट जाएगा। इस तरीके का आपने उपाय अपने घर के लिए करना है। अगर आपके शरीर पे है, आपको पॉजिटिव नहीं फील होता एंड बिल्कुल ही नेगेटिव एनर्जी रहती है, जैसे नींद बहुत गहरी आती है, सोते रहते, किसी काम में मन नहीं लगता, या आपका बिजनेस आपसे रुक गया, आपका बिल्कुल भी दुकान पे जाने को मन नहीं कर रहा, आपको जॉब पे जाने को मन नहीं कर रहा, हर टाइम आप में आलस भरा है, नहाना जैसे नहाना छोड़ दिया, पूजा पाठ करना छोड़ दिया, या पूजा में मन नहीं लग रहा, अगर ऐसी कोई भी नेगेटिव एनर्जी आपके साथ चल रही है, आपको पता नहीं चल पा रहा, तब भी आपने ऐसे ही करना है कि आप किसी भी मंगलवार के दिन नींबू ले लें। लेने के बाद आप इस मतलब ले नींबू को और हनुमान मंदिर चले जाएं। हनुमान मंदिर जैसे आप जाएंगे, आपने हनुमान जी को अपने ऊपर से सात बारी इस नींबू को उतार कर वहाँ पर चढ़ा देना है। चढ़ाने के बाद उस नींबू को वहाँ से उठा लें, उठा के साथ में ले आएँ। लाने के बाद आपने इसके ऊपर मंत्र का उच्चारण करना है। मंत्र मैं आपको बता देती हूँ, श्री हनुमते नमः, श्री हनुमते नमः। इस तरीके का 21 बारी मंत्र का उच्चारण करना है और चाकू अपने साथ ले जाना है घर से। और जैसे आप चाकू भी साथ ले जाएंगे अपनी जेब में रखकर, तभी आपने किसी चौराहे पर पहुंचना है। पहुंचकर अपने सर के ऊपर से लेके और पाँव तक आपने इस नींबू को घुमा लेना है चाकू के साथ में। घुमाने के बाद चार हिस्से कर देना है इस नींबू को। करते हुए आपने इस नींबू को हर एक दिशा पर फेंक देना है। पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, चारों दिशाओं पे फेंक दें। फेंकने के बाद बिल्कुल भी वहाँ पे पलट के ना देखे, ये काम आपने चौराहे पे कर देना है। ऐसा करने से आपके ऊपर जो भी नेगेटिव एनर्जी चल रही थी वो एकदम शांत हो जाएगी, एकदम हट जाएगी और आपकी बॉडी बिल्कुल हल्का फील करने लगेगी। आपके शरीर पे जो भी था नज़र दोष किया कराया, जो भी आप लांग गए थे या आपने अपने पाँव से टक्कर मार दी थी, कुछ भी अगर आपने ऐसा कर दिया था एकदम दूर होने लगेगा। तो ये उपाय मैंने आपको बताए, आपने अपने घर को कैसे बिल्कुल स्वच्छ करना है, कैसे अपने मतलब पॉजिटिव एनर्जी अपने घर में लानी है, कैसे अपनी बॉडी के ऊपर से पॉजिटिव एनर्जी करनी है, कैसे नेगेटिव को दूर करना है, कैसे किया कराए नज़र दोष को दूर करना है, तंत्र मंत्र को बिल्कुल दूर करना है, काली शक्तियों का वास जो आपके शरीर पे घर पे चल रही थी वो एकदम दूर कर देनी है। उसके बाद जैसे वहाँ पे फेंकेंगे चारों दिशाओं में माँ काली का नाम लेकर आप अपने घर आ जाइए और आके हाथ मुँह धोकर घर पे बैठें और आप देखेंगे कि अगले दिन से ही आपको नींद कम आने लगेगी, आपका काम में मन लग जाएगा, आपके जो भी बिगड़े काम हो रहे थे, जो भी आपका शरीर स्वस्थ नहीं था, आपको जैसे कि भारी भारी शरीर फील हो रहा था, नींदें आ रही थी, वो सब चीज़ें एकदम दूर हो जाएगी, बिल्कुल हल्का शरीर फील होगा और जो भी आपके साथ में नेगेटिव एनर्जी चल रही थी वो एकदम दूर हो जाएगी। अगर ये उपाय अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ऐसे ही तंत्र मंत्र किया कराया आपके ऊपर नज़र दोष जो भी होगा इसके खास उपाय लेके आती रहूँगी आपके घर के लिए। आपके ऊपर जो किया कराया होगा नज़र दोष, उन सब चीज़ों के लिए उपाय बताऊंगी और इसलिए वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। आगे फिर मिलती हूँ। जय महाकाली, जय माँ कामाख्या।